दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि यदि आपके पास सौ रुपये का पुराना इंडिया का नोट है तो उसकी आज क्या वैल्यू हो सकती है। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, मेरे पास कुछ सौ रुपये के नोट हैं। इनमें से इस नोट को मैं हटा देता हूं क्योंकि ये ज़्यादा पुराना नहीं है और इसको भी हटा देता हूं, ये ज़्यादा पुराना नहीं है। यहाँ पर आज हम बात करेंगे इन दो नोट की जो कि मेरे पास हैं। चलिए हम स्टार्ट करते हैं इस नोट से। ये जो नोट है जो मेरे पास है, इसकी कंडीशन बहुत अच्छी नहीं है। ये का, काफ़ी पुराना सा हो गया है, साथ में इसमें पेन से भी कुछ लिखा हुआ है। यदि बैक से देखें तो ये बैक में कुछ इस तरह का दिखाई देता है। इस पर यदि हम देखें तो इस पर गवर्नर आईजी पटेल के साइन है। ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर रहे थे 1977 से लेकर 1982 तक, मतलब ये नोट उस टाइम पर प्रिंट हुआ है। चलिए दूसरा मैं नोट है उसको देखता हूँ, वो ये वाला है, अलग डिजाइन का है। बैक साइड से ये कुछ इस तरह का दिखता है और फ्रंट से इस तरह का है। अगेन इसकी कंडीशन फिर से ज़्यादा अच्छी नहीं है और इसमें जो गवर्नर के साइन है उनका नाम है एस वेंकटरमन। ये 1990 से उन्नीस सौ बानवे तक रिजर्व बैंक के गवर्नर रहे थे। ये उस समय प्रिंट हुआ था। आपके पास यदि ये नोट है तो ये कैसा है, उसकी कंडीशन कैसी है, उस पर यह डिपेंड करता है कि इसकी कितनी वैल्यू होगी। और हो सकता है आपके पास ये इससे पुराना भी कोई नोट हो तो वो और अच्छा है, उसकी वैल्यू और उससे ज़्यादा अच्छी आपको मिलेगी। मल्टीपल वेबसाइट्स पर मैं स्टडी कर रहा था और इसकी जो वैल्यू है वो पाँच सौ रुपये से स्टार्ट होकर, और यदि आपके पास बहुत ही रेयर नोट है और बहुत पुराना नोट है तो चालीस हज़ार रुपये ईबे करके जो साइट है उस पर चालीस हज़ार रुपये तक ये अवेलेबल है, सेल हो रहा है इस समय। तो आपके पास यदि ये नोट है तो आप किसी इन वेबसाइट्स पर ट्राई कर सकते हैं इसे, जो कि पाँच सौ रुपये से स्टार्ट होकर चालीस हज़ार तक अभी मुझे दिखाई दिया है, मिल रहा है। डिपेंड करता है कि इसकी कंडीशन कैसी है, यह कितना पुराना है और कुछ रेयर नोट है। रेयर नोट है मीन्स इसका नंबर कुछ स्पेसिफिक है। सपोज नंबर कुछ one two three four five six है या one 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 है या कुछ और, या सेवन एट सिक्स नंबर आ रहा है इस आपके इस नोट के नंबर पर, तो ये इस पर डिपेंड करता है कि इसका यदि ये रेयर नोट है तो इसकी वैल्यू अपने आप में कुछ ज़्यादा होगी। यदि आपको वेबसाइट्स के नाम चाहिए जो कि जहां पर मैं स्टडी करता हूं तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएं, मैं आपको कमेंट में आंसर ज़रूर दूंगा।